Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे एसी ठीक से नहीं चल रहा, फ्रिज ठीक से नहीं चल रहा, टीवी ठीक से नहीं चल रहा था तो हमने उसे ठीक कराने दे दिया है, पंखा ठीक से नहीं चल रहा क्या, इसे बंद क्यों कर रखा है। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस के ठीक से नहीं चलने या ठीक से नहीं काम करने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम मैल फंक्शनिंग या फिर not functioning well, इन दोनों में से किसी भी एक का यूज़ कर सकते हैं। दोनों का ही मतलब होता है ठीक से काम नहीं कर रहा या फिर ठीक से नहीं चल रहा। किसी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस के बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद इज या वॉज में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है। सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है तो इज आएगा और पास्ट टेंस का सेंटेंस है तो वॉज आएगा। और इसके बाद मैल फंक्शनिंग या फिर not functioning well, इन दोनों में से कोई एक आता है आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। एसी ठीक से नहीं चल रहा या फिर एसी ठीक से काम नहीं कर रहा, the AC is malfunctioning या फिर the AC is not functioning well. Fridge ठीक से काम नहीं कर रहा, the fridge is malfunctioning या फिर the fridge is not functioning well. TV ठीक से नहीं चल रहा था तो हमने उसे ठीक कराने दे दिया है, the TV was malfunctioning so we have given it for repair या फिर the TV was not functioning well so we have given it for repair. पंखा ठीक से नहीं चल रहा क्या, इसे बंद क्यों कर रखा है? Is the fan malfunctioning, why is it switched off? या फिर is the fan not functioning well, why is it switched off? ये रिमोट ठीक से काम क्यों नहीं कर रहा, why is this remote malfunctioning या फिर why is this remote not functioning well. अब एक सेंटेंस आपके लिए, मेरा लैपटॉप ठीक से काम नहीं कर रहा, इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रोज़ इंग्लिश सीखने के लिए प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलेंगे जल्दी ही एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।